सो हाय गाइस, आज मैं आपको अपनी जो है वो कॉकटेल्स की प्रोग्रेस दिखा रहा हूँ। और ये देख लें, कॉकटेल्स ने अंडे दिए हुए हैं और इसमें से बच्चे निकलने वाले हैं। ये देख लें, अंडे दिए हुए हैं और इसमें से बच्चे कुछ ही दिन में निकलने वाले हैं। इनके पुराने बच्चे मैं आपको दिखाऊँ कहाँ पर हैं, दिखाऊँ दिखाऊँ, चलें दिखाता हूँ। सो गाइज़ ये रहे बच्चे, ये देखें माशाल्लाह से उनका पहला, इसका पहला क्लच जो है ये मेरे पास है। और ये देख लें माशाल्लाह से इनो के बच्चे भी हैं, ये देखें अभी इनका पेट भरा हुआ है, देख रहे हैं आप। ये छोटा वाला जो है ना मांग रहा है फीड, और ये पता नहीं कैसे बच गए इतनी ठंड में, जब हमें रज़ाई के अंदर ठंड लग रही है तो आप देखो ये बच्चे कैसे बच गए। और ये इतना प्यारा बच्चा है, इतना क्यूट बच्चा है, वैसे तो सारे ही क्यूट हैं, बट आप इसको देखो कितने अच्छी हेल्थ है इसकी, कितनी अच्छी हेल्थ है। और ये समझिए कि मेरी अपनी handfeed पर, जो मेरी अपनी handfeed है ना, उस पर इसको बड़ा किया है, जो मैं all over the Pakistan supply करता हूँ ना handfeed, उस पर इसको बड़ा किया है। इसकी एज कितनी होगी गाइस, आप लोग अंदाज़ा लगाओ, अंदाज़ा लगाओ कि कितनी एज होगी इसकी। फोकस करना ज़रा इसको। सो गाइस आप लोग अंदाज़ा लगाओ इसकी कितनी एज होगी। इसकी एज आपको मैं बताता हूँ, अभी आप हैरान रह जाएंगे सुन के कि इसकी जो एज है वो अराउंड है तकरीबन 23 डेज़। ये 23 दिन का बच्चा है, अभी इसकी पिनें भी नहीं खुली। ये देखें, ये देख लें गाइस, पिनें भी नहीं खुली अभी इसकी, अभी इसकी पिनें खुलेंगी सही से, देख रहे हैं आप। सो 23 डेज़ का बच्चा, इतनी अच्छी क्वालिटी, मेरी अपनी फीड, मैं ख़ुद अपनी फीड जो है वो बनाता हूँ और सप्लाई भी करता हूँ, उसी पर तैयार हो रहे हैं ये, देख लें आप। और ये बच्चा इधर डाल दिया, इन बच्चों को देख लें माशाल्लाह से, वेट चेक करें इनके, ठीक है। ये 24 दिन का बच्चा है, उससे एक दिन बड़ा है बस खाली, ठीक है। माशाल्लाह से इतनी ठंड में ये बच्चे बच गए। और ये बच्चा बहुत छोटा है, ये तकरीबन होगा अराउंड 16-17 दिन का होगा, ये 17 दिन का होगा, ये 17-18 दिन का, या 18 दिन कह लें, चलें बहुत भी छोटा नहीं करते, 18 दिन का बच्चा है। ये उन, इन सब में छोटा है, इन सबसे बहुत छोटा है, बहुत फ़र्क है। ये बिल्कुल नंगा था, ये, ये बिल्कुल गंजा नंगा बिल्कुल, और इसको मैंने पाल कर बड़ा कर दिया। और ये इत्तफाक है कि ये बच गया माशाल्लाह से, अल्लाह की, अल्लाह का करम हो गया ख़ास। इस, आपको याद है ये बीमार हो गया था, इसके फीड जो है ना फंस गई थी, फंस ऐसे गई थी कि ये जो है ना इसका डाइजेस्टिव सिस्टम काम नहीं कर रहा था। तो मैंने क्या किया, बजाय इसके कि इसको और फीड करवाता, 2 दिन हो गए इसकी फीड ही नहीं अंदर जा रही, तो मैं इसको खिलाता कैसे। तो मैंने क्या किया, injection की नोज़ल ली, मैं आपको नोज़ल दिखाऊं। सो गाइस इस नोज़ल से मैंने क्या किया, इसमें थोड़ा सा सिरका इंजेक्ट किया, और आप इसकी पिन देख रहे हैं कितनी लंबी है, बारीक है और लंबी है। इससे आप हर साइज़ के बच्चे को पाल सकते हैं, चाहे बड़ा हो छोटा हो। इवन कि ये साइज़ ग्रे पैरेट में भी चल जाता है, बारीक है ना लेकिन लंबा है, तो ग्रे पैरेट में भी चल जाता है, कॉकटेल में भी चल जाता है। मैंने सिरका लिया थोड़ा सा, तकरीबन अराउंड 3 ड्रॉप्स लिया, और उसके बाद ये क्या किया मैंने, पूरा हलक के नीचे तक उतारा बर्ड के, पहले इंजेक्ट नहीं किया, पहले पूरा हलक के नीचे तक उतारा, बिल्कुल मैं लास्ट में ले गया स्टमक के, और वहाँ पे मैंने पुश कर दिए, 3 ड्रॉप जो उसमें थे सिरके के वो पुश कर दिए, बिल्कुल लास्ट में जाके इसलिए करना है क्योंकि वहीं पे ही जमी होगी ना फीड, वहीं से निकलनी होगी। मैंने वहाँ पे पुश किया, अगले दिन ना फीड पाउच थोड़ा सा कम हो गया, यानी कि फीड हजम हो गई, तो मुझे रिलैक्सेशन मिला।
दोपहर में फिर मैंने छः घंटे बाद दोबारा ऐसी दो ड्रॉप किए तो फिर और कम हो गई। फिर क्या हुआ, माशाल्लाह से बच्चा आपके सामने। अच्छा फीड देख लें, ये फीड रखी हुई, ये फीड है, मैं इस तरह बनाता हूँ फीड को, ये देख लें। अब ये बनी हुई रखी है, ऊपर से एक पैक है, कवर है, ठीक है, कितने ज़बरदस्त तरीके से बना कर रखी हुई है। और ये बच्चे देख लें गाइस, कितने क्यूट लग रहे हैं, कितने प्यारे हैं, कितने अच्छे से खेल कूद रहे हैं, मस्तियाँ कर रहे हैं। और फीड मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ कि ये जो injection है, अगर आपको ये injection चाहिए तो ऑल ओवर the Pakistan हम लोग सप्लाई करते हैं ये वाले injection. और इसके आगे जो स्टेनलेस स्टील की इंपोर्टेड नोज़ल है, ये भी आपको अलग से मिल जाएगी, ये भी मिल जाती है। और देखें ये 50 एम एल का है, ये वाला जो है 50 एम एल का है, ये बड़ा injection है, इससे काफ़ी बड़ा है, ये भी आपको हमारे पास से मिल जाएगा। ऑर्डर करने का तरीका क्या है भाई, मैं आपको पहले बता रहा हूँ और भी चीज़ दिखाता हूँ आपको। सो गाइज़ ये देख लो, फीड बन रही है, हमारी अपनी फीड है माशाल्लाह से, आप देख सकते हैं। आ, ये देख लीजिए, बहुत ज़बरदस्त फीड है ये। यहाँ पे कभी कभार जैसे हम लोग काम करते हैं ना, दाना भी हम लोग सप्लाई करते हैं तो दाना भी गिर जाता है कभी कभार आसपास। ये देखें जी, सामान वामान पड़े हुए हैं, दाना वगैरह, ये सब दाना पड़ा हुआ है, कनेरी सीड, भुट्टे शुट्टे, सब ये सामान दाने हम लोग जो सप्लाई करते हैं। और उसी के साथ साथ ये बाल्टियाँ देख लें, इसमें दाने पड़े हुए हैं सब में। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत कचरा हो जाता है, कभी कभार दाना वाना गिर जाता है, बट हम इसको देखें कितना साफ़ रखते हैं। सो गाइज़ ये देख लें आप, ये फीड है और इसकी क्वालिटी आप देखो यार, ये वही फीड है, दिखाना ज़रा इसको अच्छे से। ये देखें गाइज़, ये क्वालिटी है इसकी और ये वही फीड है जो आप इंपोर्टेड इंपोर्टेड फीड लेते हैं ना, वही चीज़ है, उसी की तर्ज अमल पर बनी हुई है। फ्रेश रिजल्ट है इसका। और इसमें जो है ड्राई फ्रूट्स भी होते हैं, तो इतनी अच्छी कॉम्बिनेशन में बने कि बर्ड का लिवर जो है ना फैटी ना हो जाए। कोई सा भी ड्राई फ्रूट ज़्यादा हो जाए, ड्राई फ्रूट या कोई ऐसा सीड ज़्यादा हो जाए जिससे जिसके अंदर फैट ज़्यादा होता है तो प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन हमने बहुत अच्छे तरीके से बनाया हुआ इसको। सो गाइज़ ये चीज़ अगर आपको फीड चाहिए तो फीड भी मिल जाएगी। लव बर्ड वगैरह तमाम के बच्चे जो है ना आजकल बगैर फीड के पालना बहुत मुश्किल है और फीड से प्रोडक्शन बढ़ जाती है अगर आप handfeed पर उठाते हो तो। अगर आपको फीड चाहिए या फिर और अगर आपको नोज़ल चाहिए, injection चाहिए, कुछ भी चाहिए तो आप फीड, injection, nozzle ये सब लिख के मुझे सेंड कर दें व्हाट्सएप के ऊपर। मेरा व्हाट्सएप का नंबर है zero three four nine double two triple zero four five. इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फेसबुक पर मेरा पेज है AHSAN ZAFAR OFFICIAL के नाम से, फॉलो कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।